Health education and community pharmacy में फिर से एक बार स्वागत करता हूं मैं आपका दोस्त ANURAG JAISWAL आपके चैनल Kcl Tutorials में। आ, इस चैप्टर में लगभग 11 चैप्टर हैं और 10 चैप्टर के नोट्स ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, लेक्चर्स भी हो गया था। मैं लास्ट चैप्टर एक्चुअली मैं करूंगा करूंगा करते करते भूल गया था, फिर आपके कमेंट्स बहुत आए, फिर मुझे याद आया तो मैं इसको लेकर आया हूँ। एक्चुअली ये चैप्टर 11 जो है Epidemiology में, ये थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है और इससे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। बहुत कम से कम आप समझ लीजिए कि 4 से 5 क्वेश्चन इस चैप्टर से आने फिक्स हैं। तो उस पर हिसाब से मैं सिलेबस को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। उसका पार्ट 1 वीडियो अभी ला रहा हूँ, पार्ट 2 वीडियो मैं बाद में लाऊंगा, ठीक है। तो पार्ट 1 वीडियो से पहले आप एक बार सिलेबस देख लीजिए। सिलेबस क्या है Epidemiology का, इसका स्कोप है, method, use, dynamics, disease transmission, immunity, immunization है, इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट्स है, principle of disease control and prevention है, हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन है, prevention and control, disinfection, types of disinfection products, for face, urine, sputum, urine, dead bodies, instruments, ये सारा बहुत लंबा चौड़ा इसका सिलेबस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं Epidemiology की। आज का जो स-, समय चल रहा है फ्रेंड, समय आपका चल रहा है कोरोना का, और आप कोरोना काल में जान रहे हैं कि हम लोग ने सुना है कि ये एपेडेमिक डिजीज है, epidemic disease, what is the epidemic? देखिए, हमारा पूरे विश्व में जब भी कोई महामारी फैलती है तो उसका कंट्रोल कौन करती है? डब्ल्यू एच ओ, जिसे बोलते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब डब्ल्यू एच ओ में जो हमारे हैं उसके हिसाब से Epidemiology की डेफिनेशन क्या है, दो तीन वर्ड से मिलकर बना है, एपी डेमोस लोगोस। एपी मतलब होता है अपॉन, किसके ऊपर किया जा रहा है स्टडी, डेमोस मतलब होता है पीपल, लोगों के, और लोगस मतलब अध्ययन। जब किसी लोगों के ऊपर अध्ययन किया जाए उसे बोलते हैं Epidemiology। तो लोगों के ऊपर किसका अध्ययन, लोगों के ऊपर किस अध्ययन करते हैं कि होने वाली बीमारियों का, होने वाले संक्रमण का, इलाज का, उसकी हिस्ट्री का, उसके सब कुछ का जब हम अध्ययन करते हैं ह्यूमन पॉपुलेशन, तो वही हमारा क्या है Epidemiology। डेफिनेशन क्या है? Epidemiology is defined as the study of the distribution and determination of the health related states or event in specified population and the application of the study of control the health problem. ये डब्ल्यू एच ओ का डेफिनेशन है। इसका हिंदी रूपांतरण यह हो सकता है कि Epidemiology एक ऐसी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम किसी स्पेसिफिक किसी विशेष स्थान पर, किसी विशेष समुदाय में, विशेष समय की अवधि के दौरान किसी भी हुए बीमारी का अध्ययन, उसके लक्षणों, उसके उपचारों का अध्ययन किया जाता है, उसी के हम लोग Epidemiology कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसका एम क्या है, तो एम यहाँ पे दो ही पार्ट है, दो, आप बा-, बड़ा एम देखते हैं। पहला तो क्या है, ये देखना कि बीमारी का डिस्ट्रीब्यूशन किस क्षेत्र में है। भाई ये काम कौन करेगा, डब्ल्यू एच ओ करेगा। उसका एम क्या है कि बीमारी किस क्षेत्र में है और कितना, कितना भयंकर फैला है। वैसे पहले केवल चाइना में था तो वुहान सिटी में है, फिर धीरे धीरे यूरोपियन कंट्री में आया, फिर एशिया कंट्री में आया। तो ये देखना कि इसका बीमारी का डिस्ट्रीब्यूशन कितना बड़ा है और कितना इसका मैग्नीट्यूड है। दूसरा, इसके कौन-कौन से रिस्क फैक्टर है, किससे बीमारी फैल रही है, क्या क्या कारण है, उसको पता करना, ये दूसरा ऑब्जेक्टिव होता है। इसको आप कोरोना से मिला के चलिए तो आपको जल्दी याद हो जाएगा। और तीसरा, टू प्रोवाइड डेटा एसेंशियल। अब क्या होता है कि पूरे देश वालों को डेटा देना कि जैसे भाई अब जब चाइना में हुआ था, डब्ल्यू एच ओ के ऊपर आरोप क्यों लगाया जा रहा है कि उन्होंने ये चीज़ें बताने में देर की।
जब चाइना में बीमारी फैली थी, अगर उसी समय ये सिम्टम्स और बीमारी के कारण और चीज़ें प्रिकॉशन पहले ही अगर वो बता दिए होते तो बाकी देश सावधान हो जाते। उन्होंने काफ़ी लेट किया। तो उसका तीसरा ऑब्जेक्टिव यह होता है कि वो प्लानिंग बताए, इंप्लीमेंटेशन बताए, कंट्रोल बताए, कैसे करना है, सब कुछ ट्रीटमेंट बताए, ये सारा कुछ उसको सारे विश्व को बताना होता है और सुविधा मुहैया कराना होता है। ये इसका तीसरा ऑब्जेक्टिव होता है Epidemiology विभाग का, यानी कि एफ डब्ल्यू एच ओ के। अब स्कोप क्या है कि पहला तो कॉजेशन ऑफ द डिजीज़, पहले जो बीमारी के कारण उसको पता करिए। दूसरा natural history of the disease, अब बी-, बीमारी का इतिहास पता करिए। जैसे कोरोना का इतिहास ये है कि सन 2002 में सार्स कोव टू के नाम से एक बार आया था, अब ये फिर सत-, 17 साल बाद फिर आया था 2019-20 में, तो वो उसकी हिस्ट्री को पता करना। Health status of the population, यानी इसके बीमारी से लोगों पर क्या असर पड़ रहा है, क्या प्रभाव हो रहा है, क्या दुष्प्रभाव हो रहा है, इन सबको पता करना। और अगला है इवेल्युएशन ऑफ द इंटरवेंशन, और इस सभी जो भी हमको लक्षण मिले उसके हिसाब से उसका इवेल्युएशन करना। ठीक है, ये था हमारा Epidemiology पे शॉर्ट नोट पूछेगा, आपको इतना ही लिखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है Immunity एग्जाम पे कई बार पूछा गया था what is the immunity and types. ठीक है, आपके इस D.Pharm में कई बार पूछा गया कि Immunity क्या है और उसके टाइप्स क्या। तो Immunity आप समझ लीजिए क्या है फ्रेंड, कि हमारे शरीर से हमारे जैसे जैसे हमारे देश के बाहर बॉर्डर में सैनिक होते हैं, उनका काम क्या होता है कि जैसे बाहर से कोई भी आतंकवादी है, कोई भी माओवादी है, नक्सलवादी का शरीर देश में घुस रहा है तो उसको नष्ट करना, रोकना और तोड़ना, उसकी जान लेना। उसी तरह हमारे शरीर के अंदर कुछ एंटीबॉडीज़ होती हैं, हमारे शरीर में कुछ एंटी, एंटी इम्यून सेल्स होते हैं जो बाहर से आने वाले बैक्टीरिया वायरस को किल करते हैं, मारते हैं। यही हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम है, जिसको हिंदी में प्रतिरक्षा तंत्र कहते हैं। तो Immunity क्या है? Immunity is the state और क्वालिटी ऑफ बीइंग ह्यूमन, किसी ह्यूमन बीइंग का क्वालिटी है। दूसरा ये क्या करता है कि किसी भी होस्ट के किसी भी foreign material, bacteria, virus, micro organism के खिलाफ हमारे बॉडी में जो रेजिस्टेंट डेवलप करता है, इसी को हम Immunity कहते हैं। अब Immunity कितने प्रकार की होती है फ्रेंड? देखिए तो Immunity देखा जाए बेसिकली दो प्रकार होती है, इन्नेट और एक्वायर्ड। इसको याद करिएगा, इन्नेट और एक्वायर्ड। फिर एक्वायर्ड में दो होता है, नेचुरल और आर्टिफिशियल। इन्नेट Immunity का मतलब होता है फ्रेंड कि ऐसी Immunity जो हर बच्चे को उसके माँ के गर्भ से मिलती है। भाई जब बच्चा माँ के पेट में रहता है तो उसके माँ के प्लेसेंटा के द्वारा बच्चों में आता है, या माँ से जब बच्चा दूध पीता है तो कुछ एंटीबॉडीज़ हमारे बॉडी में बच्चों के शरीर में आता है। तो ऐसी प्रतिरक्षा तंत्र, ऐसी इम्यून सिस्टम जो बच्चों को माता पिता से प्राप्त होते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते हैं, उसको इन्नेट कहते हैं। और दूसरी जो जीवन काल में बच्चों के जन्म लेने के बाद टीकाकरण के द्वारा, बीमारियों के द्वारा, पोलियो ड्रॉप के द्वारा, किसी भी मेथड से जब बच्चों के अंदर पैदा की जाती है बाद में जन्म लेने के बाद, उसे बोलते हैं एक्वायर्ड। ठीक है, हिंदी में कहते हैं वंशागत और उपार्जित। तो ठीक है, पहले इन्नेट की बात करेंगे। तो इन्नेट क्या है? This is the native immunity, जिसे हम लोग नेटिव भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो resistance of infection that an individual possess the virus by his और जेनेटिक और कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप। ठीक है, जो अपने जीन के मेकअप के हिसाब से या अपने एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर के हिसाब से किसी इंसान के अंदर आता है। ठीक है, ये कैसे हो सकता है? दो प्रकार का, ये स्पेसिफिक भी हो सकता है, नॉन स्पेसिफिक। स्पेसिफिक मतलब ऐसा कोई जो सबके खिलाफ काम करे, और नॉन स्पेसिफिक मतलब होता है कि जो स्पेसिफिक मतलब होता है जो किसी विशेष बैक्टीरिया वायरस के खिलाफ काम करे, और नॉन स्पेसिफिक मतलब होता है ऐसा रक्षतंत्र जो सबके खिलाफ काम करे।
ठीक है, इस तरह से आप समझिए, इसको इस तरह समझ सकते हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ कि जो बीएसएफ है, तो बीएसएफ का काम क्या है, वो केवल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, वो बॉर्डर की रक्षा करेगा, अंदर काम नहीं करेगा। जबकि आर्मी का क्या है, वो दोनों जगह काम करेगा, तो वो स्पेसिफिक और नॉन स्पेसिफिक इस तरह से। और इन्नेट मतलब होता है, ठीक है, इन्नेट आगे बात करते हैं कि इसमें इन्नेट Immunity होता है, वो तीन लेवल पर हम डिवाइड कर सकते हैं, स्पीसीज बेसिस पे, रेशियल बेसिस पे, इंडिविजुअल बेसिस पे। स्पीसीज बेसिस में मतलब होता है कि कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जो एक जाति को होती है दूसरे को नहीं होती। जैसे कि कुछ जो पौधों में बीमारी लगने वाली कीड़े होती हैं वो उससे मनुष्य बीमार नहीं होता, पौधे बीमार होते हैं। एक प्रजाति ऊपर है, यानी पौधों पे होगा जंतुओं में नहीं होगा, जंतुओं में होगा पौधों में नहीं होगा। जैसे कोरोना बीमारी है, कोरोना से मनुष्य प्रभावित हो रहे हैं लेकिन जानवर नहीं हो रहे, पेड़ पौधे नहीं हो रहे। तो ये क्या है, एक किसी, किसी स्पेसिफिक यानी स्पीसीज बेसिस पे है, उसे बोलते हैं स्पीसीज इन्नेट Immunity. रेशियल जब किसी जाति के ऊपर हो, यानी किसी विशेष समुदाय में हो तो रेशियल, और इंडिविजुअल मतलब किसी परिवार में किसी को हो किसी को ना हो, किसी को टीबी है किसी को नहीं है, तो वो व्यक्ति विशेष पे जब होता है तो उसको हम लोग इंडिविजुअल Immunity कहते हैं। ठीक है, अब एक्वायर्ड Immunity क्या होता है फ्रेंड, कि जब ऐसी Immunity जो हमारे जन्मजात ना हो, जो जन्म के बाद हमारे शरीर में स्वतः विकसित होती है या हम विकसित कराते हैं, तो अगर स्वतः विकसित हो रही है तो नेचुरल एक्वायर्ड Immunity, और अगर हम विकसित करा रहे हैं तो वो आर्टिफिशियल है। तो नेचुरल एक्वायर्ड दो प्रकार होते हैं ना, एक्टिव और पॉसी। एक्टिव मतलब होता है कि अगर अपने बॉडी के अंदर हम कुछ ऐसे इम्यून डाल दिए एंटीबॉडी जो पहले से ही एक्टिवेटेड है, और पैसिव मतलब होता है कि अपने बॉडी के अंदर एंटीबॉडी डाला, वो एक्टिवेटेड नहीं है, लेकिन जब ही बीमारी हमारे शरीर में अटैक करेगी तब ये एक्टिव हो जाएगा और बीमारी से लड़ना शुरू कर देगा। ठीक है, तो अब एक्टिव एक्टिव Immunity की बात की जाए तो involve the active functioning host immune apparatus synthesis of antibody. क्या क्या करता है, हमारे बॉडी के अंदर एंटीबॉडी का निर्माण होना शुरू करता है। ठीक है ना, इसको आगे देखते हैं। इसका सेकेंडरी रिस्पॉन्स ये क्या है, क्या है कि बॉडी के अंदर पहले तो एंटीबॉडी बनाएगा, दूसरा सेकेंडरी रिस्पॉन्स क्या होता है कि कैसे काम करता है, दूसरा कि हमारी बॉडी में मेमोरी सेल बनाता है। मेमोरी सेल फ्रेंड क्या होता है कि ऐसी एंटीबॉडी होती है जो अभी तो काम नहीं करेगी, लेकिन भविष्य में अगर ये बैक्टीरिया वायरस हमारे शरीर में एक बार आ गया तो ये दोबारा बिना किसी दिक्कत के उसको तुरंत नष्ट करे। जैसे हमारे शरीर में अभी क्या है, कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस की एंटीबॉडी नहीं बनी है, वैक्सीन नहीं बना है, लेकिन एक बार जब वैक्सीन बन जाएगा तो हम जब उसको शरीर में किसी को लगाएंगे तो पहले तो एंटीबॉडी बनेगी, प्राइमरी काम, दूसरा सेकेंडरी क्या होगा, मेमोरी सेल बनेगा। मेमोरी सेल बनने का मतलब यह है कि भविष्य में कभी भी 10 साल 20 साल बाद कोरोना वायरस अगर वापस अटैक करेगा तो हमारे शरीर का मेमोरी सेल एक्टिवेट हो जाएगा और तुरंत उस कोरोना वायरस को नष्ट कर देगा। हमें किसी भी दवा खाने की जरूरत तो उस, उसके बाद नहीं पड़ेगी। ठीक है, अब एक्टिव Immunity बताया, नेचुरल क्या होता है, जैसे पोलियो वायरस के खिलाफ, चिकन पॉक्स के खिलाफ, इन्फ्लुएंजा के खिलाफ, कॉमन कोल्ड, इस सब के खिलाफ हमारी बॉडी में नेचुरल एंटीबॉडी बनते हैं। जब हम बीमारी से ग्रसित होते हैं तो हमारी बॉडी इनके खिलाफ खुद ही एक एंटीबॉडी बनाती है, जिसे हम लोग नेचुरल कहते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या है, टाइफाइड है। अब हम बात करेंगे एक्टिव आर्टिफिशियल। ऐसी आर्टिफिशियल क्या होता है कि जब हम किसी इंसान को क्या करते हैं, आर्टिफिशियली क्या देते हैं, कोई टीकाकरण लगा रहे हैं, मैंने टीकाकरण दिया, अब टीका लगा दिया, वैक्सीन लगा दिया, या फिर हमने कुछ बाहर से कोई इंजेक्शन दे दिया, तो हमने बाहर से दिया, वो आर्टिफिशियल, वो हमारे शरीर ने खुद नहीं बनाया, वो एंटीबॉडी हमने बाहर से ला के उसको दिया है। ठीक है, और उसमें कई प्रकार के वैक्सीन होते हैं, you live होते हैं, किल्ड होते हैं, बैक्टीरियल प्रोडक्ट होते हैं। ठीक है, ठीक है, लाइव वैक्सीन, ये सब उसके टाइप्स हो गए। ठीक है, तो एक्टिव Immunity जो आर्टिफिशियल में से होता है, बेसिकली किल्ड वैक्सीन होते हैं, इसके बारे में हम बात बाद में करेंगे आगे जब टॉपिक में। और बताया ना, पैसिव Immunity नेचुरल होता है, नेचुरल और ये हो गया। ठीक है, पैसिव Immunity बताया आपको क्या होता है कि जो हम लोग बाहर से कोई एंटीबॉडी दे रहे हैं वो हमारा पैसिव Immunity है।
अब एक क्वेश्चन आता है कि what is the immunization, ठीक है ना, एक क्वेश्चन आता है what is the immunization and what are the immunization product. ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया। इम्यूनाइजेशन मतलब क्या है कि किसी व्यक्ति के शरीर में इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के लिए, बीमारी से लड़ने के लिए जो हम टीका लगाते हैं, जो टीकाकरण करते हैं, उसी को बोलते हैं इम्यूनाइजेशन। और उसके लिए जो जो हम पदार्थ यूज़ करते हैं, यानी जो जो कंपाउंड यानी जो जो सब्सटेंस या दवा यूज़ करते हैं, उसको इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट कहते हैं। तो इम्यूनाइजेशन क्या है? Process of protecting an individual from disease through introduction and live और killed attenuated organism into the individual system. यानी किसी मनुष्य के शरीर में हम किल्ड या एटेन्यूएटेड या निष्क्रिय बैक्टीरिया को शरीर में घुसे, उसकी बॉडी के अंदर इंसर्ट करके उसके अंदर हम एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं ताकि वो किसी भी बीमारी से लड़ सके। इसी को हम लोग बोलते हैं इम्यूनाइजेशन। कौन कौन से एजेंट होते हैं इम्यूनाइजेशन के? बेसिकली तीन होते हैं। वैक्सीन का यूज़ करते हैं, इम्यूनोग्लोबिन्स आईजी होते हैं और तीसरा एंटीसेरा या एंटीटॉक्सिन्स होते हैं। इस तीन तरह के हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं इम्यूनाइजिंग एजेंट का। वैक्सीन तो आप जानते हैं, वैक्सीन क्या होता है, ये बैक्टीरिया का ही फॉर्म होता है, यानी बैक्टीरिया के ही किल्ड और एटेन्यूएटेड बैक्टीरिया से ही बनाया जाता है। जो बॉडी, अब मान लीजिए अगर वैक्सीन कोरोना की बनेगी तो कैसे बनेगी, जो कोरोना वायरस होगा उसी के डेड पार्ट से, कोरोना के डेड वायरस से, उसी के बॉडी से हम वैक्सीन डेवलप करेंगे और वही बॉडी के अंदर इंसर्ट करेंगे कि वो अंदर जाके बीमारी ना काज करे बल्कि एंटीबॉडी का निर्माण करना शुरू कर दे। वो वैक्सीन ऐसे ही होते हैं, ठीक है। अब वैक्सीन भी कैसे होते हैं, लाइव होते हैं, किल्ड होते हैं। ये आपके सामने एग्जाम्पल लिखा है, आप उसका लिख लीजिएगा। इम्यूनोग्लोबिन्स क्या होते हैं? इम्यूनोग्लोबिन्स भी एक तरह का क्या है आपका, पांच प्रकार के इम्यूनोग्लोबिन्स हमारी बॉडी के अंदर होते हैं, जैसे कि I G G, I G M, I G A, I G D, I G E. और ये भी एक तरह का सब क्लास ये होते हैं, इसको भी बॉडी के अंदर इंसर्ट करा के एक तरह का एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। और एंटीसेरा एंटीटॉक्सिन्स क्या होते हैं? जब कोई आदमी जंतु होता है जिसका जहर होता है, जैसे सांप का जहर और बिच्छू का जहर, तो इसके खिलाफ हमारी बॉडी के अंदर जो हम लोग केमिकल बनाते हैं उसको एंटीसेरा या एंटीटॉक्सिन्स कहते हैं। ये हमारा बात हो गया। अब क्या होता है इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या होते हैं मैंने अभी तीनों बताया, वही आपका क्या है इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट्स है, यानी कि जो भी Immunity को डेवलप करने के लिए बॉडी में हम जो भी प्रोडक्ट देते हैं उसको बोलते हैं इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट। वही सब क्या है, वैक्सीन से कौन कौन से होता है, तो वैक्सीन होता है, इन वीवो डायग्नोस्टिक्स होता है, इम्यूनोसेरा होता है, इम्यूनोग्लोबिन्स होता है और एमोप्स होता है, ठीक है। तो ये सब ऑलरेडी मैंने पीछे आपको बता दिया है। यहाँ पे सिर्फ वैक्सीन का डेफिनेशन फिर से है, सेम चीज़ है, तो ऑलरेडी मैं पहले आपको बता चुका हूँ। तो ये पहला पार्ट था आपका। आ, अब हम लोग इसको खत्म करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में हम लेकर आएंगे तो उसका सेकंड पार्ट खत्म करके हम लोग इस पूरे चैप्टर को, सिलेबस को ही खत्म करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।